सो हे देर दोस्तो स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल डिजनी निव्ज नेटवर्क इंडिया पे और मैं हूँ आपका इंडिया नानी में होम और आज के इस वीडियो में मैं ही वोईस ओवर देने वाला हूँ क्योंकि DN2I यानि की डिजनी निव्ज नेटवर्क इंडिया भाई के फाइनल बोर्ड एक्जाम्स चल रहे है आज यू नो वो टेन में है सो वो स्चडीज में बीजी है सो गाईस आज के इस वीडियो में बहुत सारे अपडेट्स है इसलिए वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखना और चैनल पे निव हो अगर आभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या कर रहे हो यार सब्सक्राइब कर लो ऐसे ही बहुत सारे ओपी एंड ओसम अपडेट्स मिलेंगे आपको इस चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड और बैल आइकन को क्लिक करके ओल पे क्लिक कर दो और ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दो और ज्यादा से ज्यादा शेयर करना ताकि ज्यादा लोगों तक ये अपडेट रिच हो So without wasting any time let's begin So guys हमारी पहली अपडेट है एक रिमाइंडर जो की है बड़ी मेरा बड़ी स्टार्ट होने वाला है आज से और उसकी टाइमिंग्स है शाम के 7.15 पीम So guys हमारा नेक्स अपडेट है बड़ी अपडेट है बड़ी अपडेट की डबिंग के बारे में कि उसकी जो डबिंग है वो खतम हो चुकी है यानि करीब वन मन्त पहले इस चैनल पर वीडियो डाला था डियन टुवाई भाई ने यहाँ पर उन्हेने मोहित सिनहा सर यानि की आईगर अकबाने के ओफिशल हिंदी वॉइस से पूछा था कि क्या बड़ी बर्स्ट राइस का डबिंग स्चार्ट हो चुका है तो उनका रिप्लाई येस कहके आया था सो अब जो है सर से पूछा गया था कि क्या बड़ी बर्स्ट राइस का डबिंग खतम हो चुका है एंड सर ने रिप्लाई किया येस डबिंग इस कम्प्लीटड एड इस चैट के स्क्रीन शॉट के लिए एनिमे वेक्टर का शुक्रिया एंड डबिंग इसके लिए इतनी जल्दी खतम हुआ बिकास बेड बर्स्ट राइस में सिर्फ 26 एपिसोड ली है हमारा नेक्स अपडेट है काटू नेटवर्क पे ड्रुएगन बॉल सूपर के बारे में और उसका एक और न्यू प्रोमो आया था जो इस चैनल यानि डिजनी न्यूज नेटवर्क पर एवलेबल है और लिंक इस इन डिस्क्रिप्शन तो अभी तक आपने अगर नहीं देखा तो अभी के अभी जा के देख लो वी बेर बेर्स दे मुवी की तरफ से जिसका एक और प्रोमो आया था कार्टू नेटवर्क पे आज से ठीक पहले जिसमें उन्होंने मुवी का रिलीज डेट बताया था जो की है 8 अभी यानि संडे एंड टाइमिंग है दुफएर का साड़े 3 पीम और इसका प्रोमो हमारे इस चैनल यानि की डिजनी नेटवर्क इंडिया पे एवलेबल है तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो वहाँ से जाकर डेफिनेटली चेक आउट कर लेना अगर अभी तक नहीं देखा तो अभी क्या अभी जाके देख लो तो हमारा नेक्स अपडेट है पोगो पे टू न्यू अनिमेस आने वाले है जिसे कन्फर्म किया है खुद कार्टून नेटवर्क इंडिया के सीओ अभी शेक दत्ता सर ने अगर आपको पता है तो हम लोग बता दे कि टीवी के अलग अलग पार्टिशियन जिसका पांच अलग रेटिंग्स है जो बताता है कि कौन से एज के व्यूज उस पर्टिकिलर अनिमे कार्टून मुवी या कुछ और देख सकते है जिन में से टीवी वाई सेवन और टीवी पीजी भी है और अभी सिर्फ इन दोनों को ही एक्स्प्लेन करने वाले है जो गैस टीवी वाई सेवन का मतलब है कि ये पर्टिकिलर मुवी या शो या एनिमे साथ साल के उपर एजड वाले बच्चे के लिए है एन देन आता है टीवी पीजी जिसका मतलब है कि कोई पर्टिकिलर शो या एनिमे या मुवी जो बच्चे जो है अपने पैरेंस की गार्डियन्स पे ही देखना चाहिए यहाँ इंडिया में तो एनिमे सिर्फ टीवी वाई सेवन डेटेड वाली ही आती है लाइक पोकीमान, बेब लेट, डोरेमान, शिंचैन और टीवी पीजी वाले एनिमे होते है ड्रागन बॉल सुपर, नारूटो जैसे एनिमे जिनमे कुछ मच्च और कंटेंट या फिर सीन होते है तो अभी पोगो पर टीवी वाई सेवन का एक एनिमे आने वाला है, तो वो हो सकता है योकाई वाउच या फिर कोई और एनिमे ज्यादा चांसे योकाई वाउच के लिए ही है, क्योकि हमारे सूत्र भी छार पाच महिने से कह रहे है कि योकाई वाउच पोगो टीवी पर ही आएगा और दूसरे आनिमे का यानि टीवी पीजी रेटेड वाले आनिमे के बारे में हमें पता नहीं कि कौन सा आनिमे हो सकता है वो और अभी फिर से आते हैं टॉपिक पे, सो बाद में डी एन टो आई भाई ने पूछा था अभी शेक दत्ता सर से कि क्या उन एनिमे के राइट्स आपके पास करेंटली है सो सर ने रिपलाई किया कि एनिमे के राइट्स है बट दूसरे का नहीं एन फर्स एनिमे का अनौशमेंट कुछी दिनों में होने वाला है पोगो पर यानि पोगो पर पहले एनिमे का प्रोमो आएगा और सूत्रों ने कहा है कि first anime का प्रोमो अगले 10 दिन में अभी भी आ सकता है तो guys हमारा next update है सूत्रों के अनुशार Dragon Ball Super के खतम होने के बाद जो है Cartoon Network पर Dragon Ball Z आएगा अभी जो है rights record करने के process में है वो so this is a kind of good because बहुत सारे लोगों ने Dragon Ball Z भी नहीं देखा है इस update है कि हमें ये पाता चला है कि वोट केट्स ने जो है Dragon Ball Z के rights को खरीद लिया है और बहुत ही जल्द अपने आप यानि वोट केट्स पर वो लोग Dragon Ball Z लाने वाले है and probably ये English dub में ही होगा and Hindi dubbing में आने के chances बहुत कम है so guys ऐसे ही बहुत सारे ओपी अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कर लो इस चैनल को यानि कि Disney News Network इडिया को और बैल आइकन दबा के All पे क्लिक कर दो and also वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दो और ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दो ताकि ज्यादा लोगों तक ये अपडेट रिच हो तो इतनी ही थी हमारी आज की वीडियो मिलता हूं आप से किसी और जिन किसी और नहे वीडियो में तब तक के लिए stay home stay safe sayonara and thanks for watching इप सक लाइक का जआई इयो कर दोगए याल्द च्छाए शैपर लाइक है बतक का देंदा!!!!